नमस्कार, मेरा नाम अनुज, आप देख रहे हैं Saxena_Technical। आज की इस वीडियो में बात करेंगे यूपीएससी सिविल सर्विस IAS/PCS हेतु निःशुल्क कोचिंग के बारे में। अगर दोस्तों आप लोग भी 2022-23 के अंतर्गत IAS/PCS की तैयारी कर रहे हैं और आप लोगों को मालूम होगा कि हर साल की तरह इस बार भी समाज कल्याण विभाग उत्तर प्रदेश लखनऊ की तरफ से यूपीएससी सिविल सर्विस IAS/PCS हेतु निःशुल्क कोचिंग 2022-23 के अंतर्गत स्टार्ट होने वाली है। इसके लिए आप लोगों से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन मांगे गए हैं। अगर आप लोग भी ये रजिस्ट्रेशन करके अपना एग्जाम दे के एग्जाम को क्लियर कर लेंगे तो दोस्तों आप लोग भी IAS/PCS हेतु निःशुल्क कोचिंग सेंटर में ज्वाइन कर पाएंगे और बिल्कुल फ्री में IAS/PCS की कोचिंग ले पाएंगे। सो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं निःशुल्क कोचिंग लेने के लिए आपको किस प्रकार से ऑनलाइन आवेदन करना है, इसके लिए आपके पास क्या डॉक्यूमेंट होने चाहिए, फॉर्म को कैसे फिलअप करते हैं, आपका एंट्रेंस एग्जाम कब होगा, आपका रिजल्ट कब आएगा, सारी जानकारी आज की इस वीडियो में लेकर आए हैं। उम्मीद पूरी करते हैं अगर आप लोग भी ये वीडियो कंप्लीट देख लेंगे आप लोग भी यूपीएससी सिविल सर्विस हेतु ऑनलाइन फ्री कोचिंग के फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यूपीएससी सिविल सर्विस 2022-23 के अंतर्गत अगर आप लोग भी निःशुल्क कोचिंग लेना चाहते हैं तो दोस्तों आपको समाज कल्याण विभाग उत्तर प्रदेश की ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है, जो कि आपके सामने कुछ इस तरह की देखने को मिल रही है। इस वेबसाइट का लिंक हम आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप लोग वहां पे क्लिक करके डायरेक्टली यहां पर आ सकते हैं। ध्यान देने वाली बात यह है कि ये निःशुल्क कोचिंग केवल यहां पर अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं अन्य पिछड़ा वर्ग के स्टूडेंट के लिए यहाँ पर दी जाती है। मतलब आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं ओबीसी, एससी, एसटी कास्ट के लिए ये निःशुल्क कोचिंग दी जाती है। फॉर्म को फिल करते वक्त अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत आती है तो यहाँ पे इनके नंबर दिए, ईमेल दिए, इन पे आप लोग डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं फॉर्म को फिल करने से पहले आपको इनकी फुल नोटिफिकेशन के बारे में जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, जैसा कि आवेदन संबंध सूचना, तो आपको इस पे क्लिक करके इनकी पूरी पीडीएफ आपके सामने यहाँ पर ओपन हो जाएगी। इसे आपको पूरा रीड कर लेना चाहें तो। अगर आप लोग ये वीडियो कंप्लीट देख लेंगे तो ये पीडीएफ रीड करने की ज़रूरत नहीं है, हम आपको सारी स्टेप बाय स्टेप फॉर्म को फिलअप करना सिखाएंगे। बाकी आप लोग ये सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं। इसके बाद जो आपका सिविल सर्विस के लिए आप लोग कोचिंग के लिए आवेदन करेंगे, इसका आपको यहाँ पर एक एग्जाम देना पड़ेगा, उसका भी सिलेबस आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। प्रश्न वगैरह भी यहाँ पर दिए हैं, कितने घंटों का एग्जाम होगा, कितने नंबर का होगा और इसका जो टोटल सिलेबस है आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो ये सारी चीज़ें आप लोग अवश्य चेक कर लीजिएगा।
बाकी आप लोगों को बता दें ये सारी पीडीएफ के लिंक हम आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप लोग वहां पे क्लिक करके ये डायरेक्टली ये सारी पीडीएफ को डाउनलोड कर पाएंगे। फॉर्म को फिल करने के लिए आपको यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन पत्र भरे आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ध्यान देने वाली बात यह है कि इस फॉर्म को फिल करने की लास्ट डेट है 30/11/2022 तक आप लोग अपने फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो फाइनली हम आ चुके हैं अपने रजिस्ट्रेशन को करने के लिए। तो हमें आ चुके हैं यहाँ पे रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे। सबसे पहले नंबर पे आप लोग यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पे आपको अपना वही डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करना है जिस डिस्ट्रिक्ट में आपने कम से कम पाँच वर्ष के लिए रह चुके या फिर इससे अधिक रह रहे हो या फिर आप लोग जन्म से रह रहे हो, वो डिस्ट्रिक्ट का आपको यहाँ पर नाम फिलअप करना है। यहाँ पे आपको अपना फुल नेम, जैसा कि आपकी हाई स्कूल इंटर की मार्कशीट पे दिया हो, यहाँ पे फादर नेम, यहाँ पे आपको अपना फुल एड्रेस पिन कोड सहित आपको लिखना है। यहाँ पे आपको अपना वर्तमान का पत्र व्यवहार का पता लिखना है। अगर आपके दोनों सेम है तो दोनों में सेम फिलअप कीजिएगा। यहाँ पे आप अपनी Email ID, यहाँ पे आप अपना फ़ोन नंबर, यहाँ पे दोस्तों आप लोग अपनी date of birth, date of birth आप लोग वही फिल कीजिएगा जो आपकी हाई स्कूल की मार्कशीट पे दी गई हो। यहाँ पे आपको दोस्तों अपना जेंडर सेलेक्ट करना है, यहाँ पे आपको अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं ये केवल ओबीसी, एससी, एसटी के स्टूडेंट को है, तो आपको यहाँ पे अपनी कास्ट को फिलअप करना है। यदि आप लोग दिव्यांग है यानी विकलांग है तो आप लोग इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप लोग यहाँ पे अपनी परसेंटेज को फिलअप कीजिएगा। यहाँ पे आपकी फादर मदर की एनुअल इनकम क्या है वो आपको यहाँ पर फिलअप करनी है। ध्यान देने वाली बात यह है कि यदि आपकी फैमिली की इनकम छः लाख रुपए से अधिक है तो आप लोग इसके अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे दोस्तों आपको अपना आय प्रमाण पत्र के प्रमाण पत्र संख्या जो कि बारह अंकों की होती है वो आपको यहाँ पर लिखनी है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एजुकेशन की डिटेल को फिलअप करना है, जैसा कि हाई स्कूल आपने कौन से बोर्ड से किया था, कौन सी ईयर में पास किया था, उसका रोल नंबर क्या है, उसका प्रमाण पत्र संख्या क्या है, अंक पत्र संख्या क्या है, पूर्णांक कितना है, प्राप्तांक कितना है, ये सारी डिटेल आपको यहाँ पर फिलअप करनी है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर कुछ स्टूडेंट ऐसे जिन्हें अपना यहाँ पर प्रमाण पत्र नंबर और अंक पत्र नंबर नहीं मालूम है, वो स्टूडेंट यहाँ पे अपनी मार्कशीट को कुछ इस तरह से ओपन करेंगे और आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं प्रमाण पत्र संख्या ये वाली होती है जो कि यहाँ पर सर्टिफिकेट नंबर देखने को मिल रहा है और अंक पत्र नंबर आप लोग यहाँ पर ये वाला सीरियल नंबर को फिलअप कर दीजिएगा। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, जैसा कि रोल नंबर मांग रहे हैं, प्रमाण पत्र संख्या नाम मांग रहे हैं और अंक पत्र संख्या मांग रहा है। तो अंक पत्र में दोस्तों यहाँ पर आपको ये वाली नंबर को फिलअप करना है और प्रमाण पत्र में और यहाँ पे अंक पत्र में ये वाला नंबर आप लोग यहाँ पर डाल सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको इंटरमीडिएट की भी डिटेल इसी तरह से फिलअप करनी है। अपने बोर्ड का नाम, कौन सी सन में इंटर पास किया है, इंटर का रोल नंबर आपको यहाँ पर फिलअप करना है, इंटर का प्रमाण पत्र क्रमांक, अंक पत्र क्रमांक, पूर्णांक कितना है, प्राप्तांक कितना है, ये सारी डिटेल आपको यहाँ पर फिलअप करनी है।
स्नातक में आपने बीए, बीएससी, बीकॉम जो भी किया है उसके बोर्ड का नाम आपको यहाँ पर लिखना है, कौन सी सन में फाइनल किया है, फाइनल ईयर की डिटेल आपको यहाँ पर फिलअप करनी है। फाइनल ईयर का आपको यहाँ पर रोल नंबर लिखना है, यहाँ पर आपको प्रमाण पत्र संख्या, अंक पत्र संख्या ये डिटेल लिखनी है और आपके तीनों ईयर में कितने पूर्णांक में से कितना प्राप्तांक आया है ये आपको यहाँ पर फिलअप करना है। स्नातक के अलावा अगर आपने कोई अदर डिग्री डिप्लोमा अगर किया है तो आप लोग उसकी डिटेल यहाँ पर जरूर दीजिएगा, उसके बोर्ड का नाम, कौन सी सन में किया है, रोल नंबर, अंक पत्र नंबर, प्रमाण पत्र नंबर, पूर्णांक, प्राप्तांक, ये सारी डिटेल आपको यहाँ पर फिलअप करनी है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक गवर्नमेंट से रिलेटिव कोई भी फोटो आईडी कार्ड लगाना है, जैसे कि वोटर आईडी कार्ड, बैंक की passbook, driving licence, PAN card, passport या फिर कोई अदर गवर्नमेंट आईडी कार्ड लगा सकते हैं, जैसा कि आधार कार्ड अदर में लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आपको अपनी आधार कार्ड की संख्या यहाँ पर फिलअप करनी है। और यहाँ पे पूछा जा रहा है क्या आप पूर्व में IAS PCS की मुख्य परीक्षा में शामिल हुए हैं? यदि आप लोग हुए हैं तो हाँ कीजिएगा, अगर नहीं हुए हैं तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे नहीं कीजिएगा। और यदि आप लोग हाँ करते हैं तो आपको यहाँ पर अपना ईयर को फिलअप करना पड़ेगा और नहीं करते हैं तो ईयर फिलअप करने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे पूछा जा रहा है कि यदि आप लोग यहाँ पे पूर्व में संघ लोक सेवा आयोग के राज्य लोक के सेवा संस्था में शामिल हुए, यदि आप लोग हुए तो हाँ कीजिएगा, अन्यथा इसे भी आपको नो करना है। और इसके बाद यहाँ पे पूछा जा रहा है कि परीक्षा का नाम बताइए जिसमें आप निःशुल्क कोचिंग चाहते हो, तो यदि आप लोग IAS PCS के लिए चाह रहे हैं तो आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। और ये बैच आपको 2023 में मिलने वाला है बिल्कुल फ्री कोचिंग का। और यदि आप लोग इसके अलावा चाह रहे हैं तो आप लोग यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। फाइनली हम यहाँ पे IAS PCS के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो हम इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपना वो जिला का नाम फिलअप करना है जहाँ पे आपको अपना एग्जाम देना होगा, तो आपको यहाँ पे अपना एग्जाम के जिला का नाम को फिलअप कीजिएगा। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपकी जो भी कोचिंग के वरीयता है ये आपकी यहाँ पे ऑटोमेटिक फिलअप की हुई होगी। आप लोगों को बता दें ये कोचिंग निःशुल्क कोचिंग है जो कि आपको लखनऊ में यहाँ पे दी जाएगी, उसका यहाँ पर आपको पूरी डिटेल देखने को मिल रही है। इसके बाद आप जो कैप्चा दिया है बिल्कुल सेम फिलअप करेंगे और एक बार पूरे फॉर्म को अच्छी तरीके से चेक कर लेंगे। उसके बाद आप लोग यहाँ पर save detail and proceed to upload document वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। कैप्चा फिलअप करेंगे। सारी इन्फॉर्मेशन चेक करने के बाद आप लोगों के सामने कुछ इस तरह का एक इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों हम आ चुके हैं सेकंड स्टेप पे, जहां पे हमें कुछ डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है। जैसे कि पहला डॉक्यूमेंट है हमारा Cast Certificate अपलोड करना है।
ये सर्टिफिकेट हम अपलोड कर सकते हैं जेपीजी पीएनजी के फॉर्मेट में। मिनिमम इसका जो साइज है यहाँ पर मैक्सिमम वो 40 केबी से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपना आय प्रमाण पत्र, जो भी आपकी फैमिली का हो वो आपको आय प्रमाण पत्र स्कैन करके अपलोड करना है। इसका भी यहाँ पर सेम है, जेपीजी के फॉर्मेट में होना चाहिए, 40 केबी से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। साथ ही में दोस्तों यहाँ पे हाई स्कूल की मार्कशीट अपलोड करनी है, जिसका साइज जेपीजी पीएनजी में होना चाहिए, 40 केबी से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों आपने स्नातक में बीए बीएससी बीकॉम जो भी किया है वो आपको यहाँ पर अपलोड करनी है जेपीजी पीएनजी में। इसका भी जो साइज है वो 40 केबी से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। साथ में यहाँ पे अपना एक फोटो, सिग्नेचर, ये सारी डिटेल को अपलोड करनी है और यहाँ पर टिक करना है। सेव एंड प्रीव्यू वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए यहाँ पे चॉइस फाइल पे क्लिक करना है और जहाँ भी डॉक्यूमेंट आपका पड़ा है उसे सिलेक्ट करना है, आपका यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। इसी प्रकार से आपको सारे डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं और सारे डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद यहाँ पर टिक करना है और इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो फाइनली दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो फॉर्म है वो यहाँ पर कंप्लीट फिलअप हो चुका है। आप लोग इस फॉर्म को ऊपर तक अच्छी तरीके से चेक कर सकते हैं। फॉर्म को पूरा फिलअप करने के बाद आप लोग अच्छी तरीके से चेक करने के बाद आपको अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट करना है, जो कि आपको यहाँ पर टिक करना पड़ेगा और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा फाइनल सबमिट का। तो आप लोग यहाँ पे फाइनल लॉक वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। फाइनल लॉक वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपका फॉर्म यहाँ पर सक्सेसफुल कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद यदि आपके फॉर्म में कोई भी मिस्टेक फिर भी अगर हो जाती है धोखे से, तो आप लोग यहाँ पर इसका करेक्शन कर सकते हैं। आपको करेक्शन करने के लिए इसी वेबसाइट पे आना होगा और यहाँ पर लिखा हुआ अपना भरा हुआ फॉर्म का संशोधन करें, इस पे क्लिक करना है। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर आपको फिलअप करना है, date of birth, captcha fill up करना है, इस पे क्लिक करना है। आपके सामने पूरा फॉर्म ओपन हो जाएगा। आप लोग अपने फॉर्म में करेक्शन कर सकते हैं और करेक्शन करने के बाद आपको अपने फॉर्म को फिर से फाइनल लॉक करना जरूरी है। इसका आपको यहाँ पर ध्यान रखना, जब तक आप लोग फाइनल लॉक नहीं करेंगे तब तक आपका मान्य नहीं होगा। तो फाइनली दोस्तों आप लोग कुछ इसी तरह से समाज कल्याण विभाग उत्तर प्रदेश लखनऊ की तरफ से IAS PCS हेतु निःशुल्क कोचिंग के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपका जो एडमिट कार्ड आएगा, एडमिट कार्ड आएगा, फिर आपका एग्जाम होगा। एग्जाम होने के बाद अगर आप लोग एग्जाम पास कर लेते हो तो दोस्तों आपको यहाँ पर निःशुल्क कोचिंग दी जाएगी लखनऊ में। तो फाइनली ये था कुछ यूपीएससी सिविल सर्विस IAS PCS की निःशुल्क कोचिंग का फॉर्म, जो कि आज की इस वीडियो में मैंने कंप्लीट जानकारी दे दी है। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद जरूर आई हो। पसंद आए तो लाइक कर दो, अपने दोस्तों साथ शेयर करो। इस चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब करो। मिलते हैं एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।